Hello everyone, welcome back to my channel Zoology by Mona Shekhawat. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं Ecology से Ecology से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन डिस्कस करूंगी, MCQs डिस्कस कर, करूंगी मैं आपसे। 30 क्वेश्चन के समथिंग अपने क्वेश्चंस रहेंगे और बहुत सी इंफॉर्मेशन हम उनसे प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। ये सभी क्वेश्चन वही हैं जो प्रीवियसली अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं या जिनके आगे और भी पूछने की क्या है संभावना रहेगी। इन क्वेश्चन के साथ साथ ही हम बाकी चीजें भी इनसे रिलेटेड है वो भी यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहला क्वेश्चन है, दो या आप लोगों ने कहा था हिंदी में मैम मटेरियल लेके आइए, तो थोड़ा टाइम लग गया हिंदी के लिए। अब से मैं कोशिश करूंगी कि हिंदी में ही आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करूं ताकि आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत ना हो। दो या दो से अधिक जातियों के पौधों के समूह को क्या कहते हैं? तो ये क्या कह रहा है कि अगर दो जाति के पौधे एक साथ हैं, उससे ज़्यादा है, दो या दो से ज़्यादा, तो उनके ग्रुप को क्या कहेंगे? उसे पादप समुदाय बोलेंगे, प्राणी पारिस्थितिक तंत्र बोलेंगे, पादप पारिस्थितिक तंत्र बोलेंगे या पारिस्थितिक निकाय बोलेंगे। अगर मैं इंग्लिश वाले के लिए बोलूँ तो समुदाय मतलब कम्युनिटी, ठीक है, यहाँ पर प्लांट कम्युनिटी की बात कर रहा है, ये आपके इकोसिस्टम की बात कर रहा है। पारिस्थितिक तंत्र का मतलब होता है इकोसिस्टम, और निके ये वाला जो निके है। तो आप सबको पता है कि सब, अगर मैं Ecology की बात करूँ तो Ecology में जो ए, सबसे छोटी यूनिट होती है वो होती है ऑर्गेनिज्म। क्या होती है? ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? पॉपुलेशन। ये आपको ये ध्यान रखना है, जनसंख्या ना, समष्टि। और ये आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? आपके कम्युनिटी। कम्युनिटी और कम्युनिटी के साथ अगर हम बाकियों को जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? आपके इकोसिस्टम। और इकोसिस्टम के बाद में आपके बायोम और फिर लैंडस्केप, बायोस्फीयर, इस तरीके से आपकी ये जो है हायरार्की वो इस तरीके से चलती है। इसको आप वेरी इंपॉर्टेंट लिख लेना, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि Ecology की सबसे छोटी यूनिट ऑर्गेनिज्म होगी। एक ही जाति के सदस्य को हम बोलते हैं पॉपुलेशन। क्या बोलते हैं हम? पॉपुलेशन। और दो अलग-अलग जाति के जो समूह के, दो अलग-अलग जातियों के जो लोग हैं उनका जो ग्रुप होगा उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे आपके कम्युनिटी। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है दो या दो से अधिक जाति, तो दो जाति अलग-अलग है, स्पीसीज अलग-अलग है, तो group of member of different species ये आपके कम्युनिटी कहलाता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे पादप समुदाय। और अगर पॉपुलेशन की बात करें तो ये होगा आपके group of member of same species. आप ध्यान रखना, ये सेम स्पीसीज के अगर ग्रुप लोगों का है समुदाय तो उसे हम बोलेंगे पॉपुलेशन, और अगर डिफरेंट सेम आएगी लेकिन यहाँ पर क्या आएगा आपके डिफरेंट स्पीसीज, अलग अलग स्पीसीज, तो इसे हम क्या बोलेंगे कम्युनिटी। और कम्युनिटी के साथ जब हम एबायोटिक फैक्टर को ऐड कर देते हैं तो क्या बन जाता है आपके इकोसिस्टम, पारितंत्र बन जाता है। और बड़े लेवल पे उसको क्या बोलेंगे बायोम, और उससे बड़े पे क्या बोल देंगे उसे बायोस्फीयर हम नाम दे देंगे। तो मैंने एक ही क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन आपको समझाने की कोशिश की है, आप ध्यान में इनको रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुक्रमण मतलब सक्सेशन, इकोलॉजिकल सक्सेशन के फलस्वरूप बना जो स्थायी पादप समुदाय है उसे हम क्या बोलते हैं। तो सक्सेशन का मतलब क्या होता है, अगर मैं आपको शॉर्ट में बताना चाहूँ तो किसी भी बंजर जमीन पे जहां पहले कोई भी पेड़ पौधा क्या कुछ भी नहीं था, जहां पर कोई पहले कोई जीव ही नहीं था, और वहां पर कम्युनिटी बस जाए, वहां पर नई बसावट हो जाए, वहां पर सारे जीव आ जाए, धीरे धीरे पहले आपके प्रोड्यूसर आ रहे हैं, फिर आपके कंज्यूमर आ गए, और एक पूरा का पूरा क्या बन गया, कम्युनिटी बन के तैयार हो गई एक, तो उसे हम क्या बोलते हैं सक्सेशन। इस प्रोसेस को बंजर भूमि पर पूरे समुदाय का एक पूरी कम्युनिटी का बस जाना, ठीक है। तो देखो अनुक्रमण में जो सबसे पहले जो स्पीसीज आती है उसे हम बोलते हैं पायोनियर, पुरोगामी, ठीक है। और जो सबसे लास्ट में बनती है उसे हम बोलते हैं क्लाइमैक्स। आप ध्यान रखना, यही दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो सबसे पहले इकोलॉजिकल सक्सेशन में स्पीसीज आती है उसे क्या बोलते हैं पायोनियर, और सबसे लास्ट में जो आती है उसे क्या बोलते हैं क्लाइमैक्स। तो इसका आंसर क्या होगा, चरम समुदाय। आपको ये ध्यान में रखना है, climax community. Next next question देखो, भोजन, प्रकाश और स्थान की सबसे अधिक प्रतिस्पर्धा होती है। कि मैं बात करूं इन सबसे ज्यादा कंपटीशन फूड के लिए, लाइट के लिए, स्पेस के लिए सबसे ज्यादा कंपटीशन किस में होगा? तो ये थोड़ा सा आप ही दिमाग लगाइए कि एक मान लिया ये एक ही घर में लोग रह रहे हैं और ये अलग अलग, तो पानी की जो समस्या है वो एक ही घर में अगर ज्यादा लोग रहेंगे तो ज्यादा रहेगी या अलग अलग रहेंगे? तो आपका सीधा सा आंसर होगा मैडम एक ही घर में जब रहेंगे तब हमें ज्यादा दिक्कत होगी। तो सीधी सी बात है, अगर एक ही क्षेत्र में उगने वाली समीप से संबंधित जो जातियां होंगी, मतलब जो आपस में क्लोज रिलेटेड है, जिनकी रिक्वायरमेंट सेम है, जिनका खाना सेम है, उनको जगह भी वही चाहिए, उनको प्रकाश भी उतना ही चाहिए, तो उनके अंदर कंपटीशन होगा। कंपटीशन तो कम चीज के लिए होता है ना, कि एक ही जगह में है तो क्या है, सब चीजों की उनके लिए कमी रहेगी, तो क्या होगा एक तरीके से कंपटीशन। फर्स्ट ग्रेड वाले का कंपटीशन फर्स्ट ग्रेड वाले से रहेगा, अगर सब्जेक्ट सेम है तो बायोलॉजी वाले का बायोलॉजी से रहेगा, बायोलॉजी वाले का कॉमर्स से थोड़ा ना कंपटीशन रहेगा। कुछ ऐसा ही आप इस तरीके से देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादपों के अनुक्रमण, ये सक्सेशन की ही बात कर रहा है, ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, देख लेना आप। अंतिम समुदाय को क्या कहते हैं, तो क्वेश्चन रिपीट कर गया, इसे हम क्या बोलेंगे, चरण चरम समुदाय। और पायोनियर मैंने बताया था जो सबसे पहले आता है उसे क्या बोलते हैं, पायोनियर। तो यहाँ आंसर क्या होगा आपके, चरम समुदाय, आप ये ध्यान में रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक अध्ययन की आधारभूत इकाई को क्या कहते हैं? तो मैंने पहली ही स्लाइड पे आपको बता दिया कि सबसे बेसिक यूनिट जो होती है उसे क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिज्म। और जितने भी सजीव हैं उनको Ecology में एक नाम दिया गया है जीव या ऑर्गेनिज्म, जो कि Ecology की सबसे छोटी यूनिट होती है। आपको ये बात ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इन चीजों को ध्यान में रखना है आपको। विभिन्न जातियों के जीवों के समूह को क्या बोलते हैं? अलग अलग जाति के जीव के समूह। दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो गया, समुदाय बोलेंगे। अभी मैंने फर्स्ट, फर्स्ट जो बताया था वो यही बताया था। अगर एक ही जाति के होते तो क्या बोलते हैं इसे हम? पॉपुलेशन, समष्टि। अलग अलग जाति के हैं तो हम क्या बोलेंगे? समुदाय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इकोसिस्टम शब्द किसने, ये ई है भाई, इकोसिस्टम है ना, इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? आ, ये सीधा आपके एनसीईआरटी की लाइन है कि ये दिया टेंसले ने, आपको ये ध्यान में रखना है। मिश्रा की बात करें तो रामदेव मिश्रा कौन है भाई? आर मिश्रा की हम बात करें तो फादर ऑफ इंडियन Ecology कौन है? मिश्रा। फादर ऑफ Ecology की हम बात करें तो रिटर आ जाता है, और ओडम ने इन्होंने डेफिनेशन दी थी इसके बारे में, आपको ये सब चीजें ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट, किसी भी इकोसिस्टम में उच्चतम ऊर्जा किस पोषण स्तर की होती है? बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, कई बार बच्चे इसको भी गलत कर देते हैं। देखो भाई ग्रास, मैं इसको ऐसे बता देती हूँ, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में उच्चतम ऊर्जा किसकी होती है, ये आपको जो क्वेश्चन है वो दिया गया है, इसका आंसर आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में उच्चतम ऊर्जा किस पोषण स्तर की होती है? तो इसके लिए आपको ये समझना पड़ेगा। देखो ग्रास, ग्रास को किसने खाया? ग्रास हॉपर ने, ठीक है, टिड्डे ने खाया। ग्रास हॉपर को किसने खाया? फ्रॉग ने। फ्रॉग को किसने खाया? स्नेक ने। और स्नेक से आगे आप ईगल या हॉक ये आप ये ले सकते, देखो इस तरीके से। तो ये जो आपकी एक फूड चेन है जो आपने पढ़ रखा है, इतना आपको पता है। हर एक लेवल को हम क्या बोलते हैं? एक पोषण स्तर बोलते हैं। इसको बोलेंगे टी टू, ये टी थ्री, ये टी फोर और ये टी फाइव। टी मतलब पोषण स्तर, ट्रॉफिक लेवल। तो जो लिंडमैन थे उन्होंने एक नियम दिया था कि एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर से मात्र केवल कितने परसेंट एनर्जी जाती है? दस परसेंट। बाकी नब्बे परसेंट एनर्जी अलग-अलग कामों में क्या हो जाती है? यूज हो जाती है। ऐसा कुछ नियम दिया गया था। अब मान लिया ग्रास के ऊपर जो एनर्जी है वो है थाउजेंड कैलोरी, तो इसका सिर्फ दस परसेंट, इसका कितना?
दस परसेंट निकाल लो भाई, इसका दस परसेंट कितना होगा वो आप निकाल सकते हो हज़ार का, ठीक है। तो यहाँ से सिर्फ सौ यहाँ जाएगी, यहाँ कितनी जाएगी दस, यहाँ कितनी जाएगी वन, और यहाँ कितनी जाएगी पॉइंट वन, ठीक है। तो आप देख रहे होगे एक लेवल से दूसरे लेवल पे हम जा रहे हैं तो एनर्जी लगातार कम होती जा रही है, एनर्जी क्या हो रही है लगातार कम होती जा रही है। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि उच्चतम ऊर्जा किस पोषण स्तर की होती है, तो किसकी होगी अभी जो फर्स्ट पे, और फर्स्ट पे कौन होते हैं हमेशा उत्पादक। तो किसी भी इकोसिस्टम में सबसे ज्यादा हाईएस्ट एनर्जी उत्पादक की होगी, सबसे लोएस्ट किसकी होगी, उच्च मांसाहारी की होगी, ये आपको ध्यान में रखना है। फूड चेन में जितनी फूड चेन जितनी छोटी होती है एनर्जी की एफिशिएंसी उतनी ज्यादा होती है। ये कुछ नॉर्मल सी बातें हैं जो आपको बताई गई हैं। नेक्स्ट, ये पिछली बार Rpsc में क्वेश्चन भी पूछा है। देखो Rpsc में कई बार तो क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही मतलब ऐसे लेवल के आ जाते हैं कि आपको खुद को हंसी आती है क्या क्वेश्चन आ गया, ठीक है। जैसे पिछली बार आपसे ए, एबायोटिक और बायोटिक फैक्टर, ऐसे एक दो क्वेश्चन ऐसे थे जो काफी फनी थे। विश्व का विशालतम पारितंत्र इकोसिस्टम कौन सा है, सबसे बड़ा इकोसिस्टम कौन सा है, ध्यान रखना ओशियंस। सबसे बड़ा इकोसिस्टम कौन सा है, ओशियन, आपको ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊर्जा के पिरामिड कैसे होते हैं, तो ऊर्जा के पिरामिड हमेशा सीधे होंगे, ये सार्वभौमिक सत्य है, यूनिडायरेक्शनल, कभी भी उल्टी गंगा नहीं बहेगी, हमेशा टी वन से टी टू में ही एनर्जी जाएगी, टी टू से टी वन में कभी भी एनर्जी नहीं जाएगी, और एनर्जी हमेशा टी टू की ही कम होगी, टी वन की हमेशा क्या होगी ज्यादा, उत्पादक की हमेशा ही एनर्जी ज्यादा होगी, इसलिए पिरामिड हमेशा कैसे होते हैं सीधे। इकोलॉजिकल पिरामिड शब्द किसने दिया ये भी ध्यान रखना, एल्टोन, एल्टन ने दिया था, ठीक है, इसलिए एल्टोनियन पिरामिड भी हम इसको बोलते हैं। नेक्स्ट, एक घास स्थल पारितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसा होगा, ग्रास की बात कर रहा है और संख्या का पिरामिड की वो बात कर रहा है। तो एक घास स्थल में जैसा मैंने आपको बताया सबसे पहले क्या होंगे, आपके उत्पादक होंगे, ठीक है, जो हमेशा ग्रास वगैरह पेड़ पौधे हमेशा क्या होंगे ज्यादा होंगे। फिर आएगा आपके शाकाहारी, फिर आएंगे आपके मांसाहारी, फिर आएंगे आपके उच्च मांसाहारी। और ये सीधी सी बात किसकी कर रहा है, संख्या की। तो आप देखोगे ग्रास की, घास की, पेड़ पौधे की संख्या हमेशा ज्यादा ही होगी और उच्च मांसाहारी की संख्या हमेशा क्या होगी, कम। तो हम जब इसको ड्रॉ करेंगे तो ये पिरामिड कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है। कैसा बन रहा है, सीधा। तो घास स्थल में संख्या का पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। आपको इस तरीके से लॉजिक बना के करना है, ठीक है। एज जैसे मैं बात करूं एक पेड़ का, ओनली एक वृक्ष, एक वृक्ष है उसका संख्या का पिरामिड कैसा होगा, तो आप बोलोगे वृक्ष तो एक ही है, वृक्ष तो क्या है ये एक ही है, लेकिन इस वृक्ष के ऊपर क्या है, फिर चिड़िया वगैरह रह रही है जो क्या होंगी, ज्यादा होंगी। और चिड़िया के बाद में मैं बात करूं चिड़ियाओं के ऊपर परजीवी है जो कि क्या होंगे, उससे ज्यादा होंगे। तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि पिरामिड कैसा बन रहा है, उल्टा। तो एक वृक्ष की अगर संख्या का पिरामिड मैं बात करूं तो आप क्या बोलोगे, उल्टा होगा। कैसा होगा, उल्टा। लेकिन अगर मैं इसी के जैव भार की बात करूं तो आप बोलोगे अगर मैं जैव भार की बात करूं, वजन की बात करूं, इस तरीके से आप देखोगे तो आप बोलोगे एक पेड़, एक पेड़ का वजन हमेशा लाखों करोड़ों परजीवियों से क्या होगा, कम ही होगा। तो पे उत्पादक की लाइन हमेशा बड़ी होगी, बेस चौड़ा होगा, ऊपर वाला छोटा, मतलब जैव भार का वृक्ष का पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, जबकि नंबर का कैसा बन रहा था, उल्टा बन रहा है। तो मैंने इससे अलग अलग इसको समझाने की कोशिश की है, आपको ये ध्यान में रखना है। पिरामिड के क्वेश्चन इसी तरीके से पूछे जाते हैं और इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। आपको सीधा सा ध्यान रखना है कि उत्पादक ज्यादा आएगा या फिर आपके उपभोक्ता ज्यादा आएगा, ठीक है। अगर आपके उच्च टी थ्री टी फोर आपके नंबर में ज्यादा आ रहा है, उसका आपको ज्यादा लग रहा है, तो उस हिसाब से आपको आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुल प्राथमिक, ये थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, कुल प्राथमिक उत्पादकता जीपीपी क्या है? तो जीपीपी क्या है भाई? स्वप-, स्वपोषी में कार्बनिक अणु निर्माण की दर, इसके द्वारा उपयोग में लिए गए, उपयोग में तो नहीं होता, ये भी नहीं होता, फर्स्ट ही है। एक पेड़, ठीक है, कोई भी पेड़ पौधा प्रकाश संश्लेषण के दौरान जितना भी सामान बना के तैयार करता है उसे हम बोलते हैं जीपीपी। सीधा सा मैं सिंपल भाषा में आपको समझा रही हूँ। एक जो भी पेड़ पौधे हैं वो प्रकाश संश्लेषण के दौरान जितना भी ऑर्गेनिक मटेरियल बना रहे हैं, जो भी कार्बोहाइड्रेट वगैरह बना रहे हैं, वो सब क्या है, जीपीपी। ठीक है, अब इस जीपीपी में से अगर इस जीपीपी में से रेस्पिरेशन वगैरह, रेस्पिरेशन जो लॉस है, ठीक है, इसको अगर मैं हटा दूं तो मेरा जो बचेगा वो क्या होता है, एनपीपी। मतलब इस पौधे ने जितना यूज कर लिया उसके बाद में जो लेफ्ट इसके पास रह रहा है वो क्या है, एनपीपी। कोई बकरी इसको खा रही है तो उसको क्या मिलेगा, एनपीपी। मतलब नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल के लिए हमेशा कौन सी उत्पादकता रहती है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ये आपको ध्यान में रखना। टोटल जितना बनाएगा वो जीपीपी, इसके पास रेस्पिरेशन करने के बाद में जितना बचेगा वो क्या है, एनपीपी। मतलब हमेशा अगले ट्रॉफिक स्तर पे कौन सा जाएगा, एनपीपी। ये मैंने सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश आपको की है। नेक्स्ट देखो, किसी आवास में लाइकेन का पाया जाना क्या दर्शाता है। पहली बात तो लाइकेन, बायो के स्टूडेंट हो तो लाइकेन तो रटी लेना, शैवाल और कवक का सहजीवी संबंध क्या कहलाता है, लाइकेन कहलाता है, जिसमें दोनों का साथ में रहना जरूरी है, नहीं रहेंगे तो मर जाएंगे। और सीधा सा लाइकेन वायु में अगर SO2, अगर वायु में SO2 का पॉल्यूशन ज्यादा है तो उस जगह पे लाइकेन की ग्रोथ नहीं होती। और ये पूछ रहा है लाइकेन मिल रहा है, लाइकेन मिल रहा है मतलब वहां पर वायु प्रदूषण नहीं है, तभी तो लाइकेन मिल रहा है। अगर लाइकेन नहीं होता तो आप क्या बोलते हैं, वहां पर वायु प्रदूषण है। और कई बार अगर और डिटेल में क्वेश्चन आ जाए तो आपको क्या बोलना है कि SO2 की हम बात करेंगे कि भाई किसकी, किसकी, कौन से वायु प्रदूषक SO2 के लिए ये सेंसिटिव होता है।
Next BOD, biochemical oxygen demand या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड इसकी फुल फॉर्म होती है। ये है क्या? देखो बीओडी क्या है, सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटन के लिए उपयोग में ली गई ऑक्सीजन की मात्रा। सीधी सी बात, जैसे मान लो ये कोई आपका तालाब है, ये क्या है, तालाब है, ठीक है, ये इसमें क्या है, पानी है, और इस पानी में क्या है, आपके मछलियां हैं, सॉरी इसमें आ गए जीवाणु, मछली वगैरह तो इसमें आ गए जीवाणु। और इस वाले पूरे में अब इस पानी, ठीक है, इस पानी में से वो ऑक्सीजन की मात्रा जो ये सूक्ष्म जीव उपयोग कर रहे हैं, किसके लिए, इस पानी में उपस्थित बाकी सामान को तोड़ने के लिए, ताकि इनको ऊर्जा मिले, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, बीओडी बोलते हैं। आप ध्यान रखना। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपने खाने को तोड़ने के लिए या अपने उपयोग के लिए जितनी ऑक्सीजन की मात्रा उपयोग करते हैं उसे कहेंगे बीओडी। अब सीधा सा कॉन्सेप्ट याद रखना है, पहला सैंपल ए, दूसरा सैंपल बी। ए सैंपल की बीओडी क्या है, ज्यादा, बीओडी ज्यादा है मतलब बायोलॉजिकल ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा है। ऑक्सीजन की डिमांड कब ज्यादा होगी, जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज्यादा होंगे तभी तो वो ऑक्सीजन ज्यादा यूज करेंगे, तो तब बीओडी ज्यादा है तो आप क्या बोलोगे कि ये जो पानी है वो कैसा है, प्रदूषित है, ये पानी पीने लायक नहीं है, पानी कैसा होगा, खराब पानी है। कैसा है, पानी खराब है। लेकिन अगर बीओडी किसी पानी की कम है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कम है, तो आप क्या बोलोगे, पानी शुद्ध है कि इसके अंदर सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति नहीं है। आपको इस तरीके से ध्यान में रखना है। तो, तो इस तरीके से हमने ये क्वेश्चन देखा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखना। बीओडी है क्या, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा अपघटन के लिए उपयोग में ली गई ऑक्सीजन की मात्रा। अगर किसी पानी की बीओडी ज्यादा है तो आप बोलोगे पानी पीने लायक नहीं है, प्रदूषित है। और अगर बीओडी कम है तो आप बोलोगे पानी सही है क्योंकि उसके अंदर सूक्ष्म जीव कम है। भाई डिमांड ज्यादा है मतलब वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज्यादा है, सीधी सी बात। नेक्स्ट, ये जो क्वेश्चन है तो फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, Ecology का ये फेवरेट क्वेश्चन है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, आप ध्यान रखना। वह विधि जिसमें संकटग्रस्त पादप जातियां एक वनस्पतिक उद्यान में या नियंत्रित अवस्थाओं में संरक्षित की जाती है वो क्या कहलाती है? ठीक है, देखो दो चीज होती है, एक होता है इन सिटू और एक होता है एक्स सिटू। यहाँ पे इन दो ऑप्शन से ही आपको लेना देना। अगर मैं किसी भी एनिमल को उसके प्राकृतिक आवास में क्या करती हूँ, संरक्षित करती हूँ, मतलब जंगल था और जंगल को मैंने पूरा प्रोटेक्ट कर दिया, ठीक है, जैसे आपके अभ्यारण्य होते हैं, नेशनल पार्क होते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, ये सब किस में आएंगे आपके इन सिटू में।
लेकिन अगर मैं मानव की देखरेख में किसी भी, मानव की देख रेख में किसी एनिमल को क्या कर रही हूँ, संरक्षित कर रही हूँ, तो वो क्या कहलाता है, एक्स सिटू कंजर्वेशन। जैसे कि आपके क्या है, जूलॉजिकल पार्क, जो आप जू में जाते हो, बॉटनिकल गार्डन, सीड बैंक, ये सब चीजें एक्स सिटू होती हैं। तो ये क्वेश्चन देखो, NEET हो चाहे कुछ भी हो, बहुत आता है। ये क्या बोल रहा है, नियंत्रित अवस्थाओं में संरक्षित किया जा रहा है, मतलब हम अपना ध्यान हम उसमें कर रहे हैं। एक वानस्पतिक उद्यान भी है, ठीक है, बॉटनिकल गार्डन की बात कर रहा है, और बॉटनिकल गार्डन मैंने अभी अभी बताया क्या होता है, एक्स सिटू। क्या होता है, एक्स सिटू, मतलब उनके घर से निकाल के हम उनको अच्छी तरीके से रख के संरक्षित कर रहे हैं, और इन सिटू मतलब उनके घर में ही हम उनको संरक्षित कर रहे हैं। नेक्स्ट, दोबारा उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, निम्न में से कौन एक स्वस्थानीय मतलब इन सिटू में सम्मिलित नहीं किया गया है? नहीं, तो देखो बायोस्फीयर रिजर्व मैंने अभी कहा था इन सिटू में आएगा, राष्ट्रीय उद्यान इन सिटू में आएगा, अभ्यारण्य आएगा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, वानस्पतिक वाटिका। ये कैसा होता है, एक्स सिटू कंजर्वेशन का टाइप होता है। नेक्स्ट, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये भी क्वेश्चन देखो वही ही क्वेश्चन मैं लेके आई हूँ जिन क्वेश्चंस में जो बहुत बार आते हैं, और आपने खुद ने भी ये देखा होगा, ये क्वेश्चंस तो मतलब एक तरीके से इन्वायरमेंट से समझ समझ लो आप, ecology के समझ लो, ये तो क्वेश्चन आके ही रहते हैं। पहली बात तो ये इस लाइन से ही आपके क्वेश्चन बन रहा है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके लिए किया गया, ओजोन परत के संरक्षण के क्षरण को बचाने के लिए। उचित कार्रवाई करने के लिए कहा गया। इसको कब पारित किया गया, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो पारित किया गया था वो 1987 में किया गया था और 1989 में इसको लागू किया गया था। डेट याद रखना 16 सितंबर के दिन इसको किया गया था, ठीक है। और इंपॉर्टेंट ये भी ध्यान रखना कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ किसके लिए था, ओजोन के लिए। ध्यान रखना दो प्रोटोकॉल आते हैं आपके, एक आता है क्योटो और एक आता है मॉन्ट्रियल, ठीक है। क्योटो था ग्रीन हाउस गैसेस के लिए, किसके लिए था, ग्रीन हाउस गैसेस के लिए। और मॉन्ट्रियल की अगर मैं बात करूं तो वो किसके लिए था, ओजोन के लिए था। याद नहीं रहे कभी तो क्योटो के लिए आप ऐसे याद रखना के जी एफ, K for Kyoto, G for green house, ठीक है। तो आपको इस तरीके से याद रह जाएगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आएगी। क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा। आपकी डिमांड पे ही मैंने इसको हिंदी में किया है, प्रॉब्लम तो आती है लेकिन फिर भी मैंने कहा कि नहीं बच्चों को ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे जैसे हिंदी में करते हैं। अब इसका रेस्पॉन्स देखेंगे कि कितना आता है, उसके बाद ही मैं नेक्स्ट वीडियो ला पाऊंगी कि हिंदी में लाना है या इंग्लिश में, क्योंकि हिंदी में काफ़ी दिक्कत होती है, मटेरियल मुझे मिल नहीं पाता है, पीडीएफ बनाने में ही क्या होती है प्रॉब्लम आ जाती है, पीपीटी नहीं बन पाती है, लेकिन फिर भी कोशिश की गई, तो आप ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट है।
नाइनटीन क्वेश्चन, निम्न में से किस एक इकोसिस्टम में सर्वाधिक वार्षिक शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता पाई जाएगी? ठीक है, अरे मतलब जीपीपी, सबसे ज्यादा जीपीपी किसकी होगी? तो सबसे ज्यादा जीपीपी जो होती है वो ट्रॉपिकल की होती है, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वनों की होगी, इनकी क्या होगी? सबसे ज्यादा होगी, ये आप ध्यान में रखना, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन, आंसर ये हो जाएगा। Next, green house gases, important question, very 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 important question, ध्यान रखना इसको। संपूर्ण वैश्विक उष्मायन में चार में से दो हरित गैसों के योगदान की सही प्रतिशतता दी गई है। तो देखो अगर मैं एनसीईआरटी का एक डायग्राम आपको बताऊं तो आपको ऐसा कुछ दे रखा है एनसीईआरटी में, आपको देखो ये एनसीईआरटी से ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आ, ये आपके पाई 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 चार्ट दे रखा है, ठीक है, ये इस तरीके से दे रखा है। ये जो पोर्शन है वो है सी ओ टू, जो कि सिक्सटी परसेंट, कितना सिक्सटी परसेंट। फिर आपके दे रखा है मीथेन सी एच फोर जो कि दे रखा है आपके ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। फिर उसके आपके बाद में दे रखा है C F C, C F C थोड़ा मेरे से छोटा बन गया होगा, ध्यान रखना, ये है फोर्टीन परसेंट। और फिर है एन टू ओ जो कि आपको दे रखा है सिक्स परसेंट। ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है। तो आप देख लो भाई सही प्रतिशतता किसकी दे रखी है, तो इसने दे रखा है N two O six percent सही है, सी ओ टू एटी सिक्स गलत है, मीथेन ट्वेंटी सही है, N two O N two आपके एटीन गलत है, सी एफ सी फोर्टीन सही है, मीथेन ट्वेंटी सही है, यही आपके सही हो जाएगा। इसमें सी ओ टू फोर्टीन ही है, सी ओ टू कितना है सिक्सटी परसेंट होगा, ये आपको ध्यान में रखना, ये ऐसे की ऐसे ही ध्यान रखना है कितना क्या परसेंट है। ये एनसीईआरटी से डेटा है, एनसीईआरटी का है, तो ये सीधा क्वेश्चन आता है, तो आपको ये याद ही रखना पड़ेगा। मेन गैस कौन सी है, ग्रीन हाउस गैस सी ओ टू और सी एच फोर, ठीक है। होता क्या है आप सबको पता है, ये अपनी धरती है, ये अपना वायुमंडल है, सी ओ टू और इन ग्रीन हाउस गैसेस की एक लेयर बन जाती है। सूरज की किरणें जो यहाँ से टकरा के वापस जानी थी, इनको वापस जाने से रोक देती है। तो यहाँ पर क्या होता है, टेम्परेचर लगातार बढ़ता रहता है, जो कि हमारे लिए सही नहीं है, जिसे हम क्या बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग, जिसकी वजह से क्या होगा, ग्लेशियर की बर्फ पिघल जाएगी, हमारा रहना मुश्किल हो जाएगा, ठीक। अब देखो, एक गांव की समीप पर समीपवर्ती झील में कुछ ही दिनों के भीतर, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से इसको पढ़ो, उसके बाद में आपको ये समझ में आएगा, जल्दी से नहीं समझ में आएगा, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से पढ़ो। मैं दो मिनट के लिए रुक रही हूँ, इतने आप इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो।
ठीक है, एक गांव की समीपवर्ती झील में कुछ ही दिनों में के भीतर मछलियों की एक बहुत बड़ी संख्या में मृत्यु हो गई। इसके लिए निम्न कारणों पर विचार कीजिए। पहला, निकटवर्ती क्षेत्र में उग रही फसलों के लिए भारी मात्रा में यूरिया व फॉस्फेट उर्वरकों का इस्तेमाल किया गया। पहला क्वेश्चन, पहला ये, हाँ भाई हो सकता है, क्यों? क्योंकि यूरिया व फॉस्फेट अगर ये जाते हैं तो ऑर्गेनिक चीज़ें वहाँ पे बढ़ जाती है पानी में, और पानी में ऑर्गेनिक चीज़ें अगर बढ़ेगी तो वहाँ पे क्या होंगे, बैक्टीरिया वगैरह ज़्यादा ग्रोथ करेंगे और बीओडी क्या हो जाएगी उस पानी की ज़्यादा हो जाएगी, जो कि मछलियों के लिए क्या होगी, गलत बात होगी। उस क्षेत्र में विमान द्वारा डीटीटी का छिड़काव किया गया, तो ये तो नहीं मान सकते अपन, विमान द्वारा डीटीटी अगर छिड़काया जाएगा तो वो मिट्टी में जाएगा पहले, ठीक है, ऐसा कुछ जाएगा। झील का पानी हरा हरा तथा बदबूदार हो गया था। झील में आरंभ में पादप प्लवकों की संख्या घट गई, जिससे प्रकाश संश्लेषण में बहुत कम हो गया। तो नहीं, मेरे हिसाब से देखो पहला तो एकदम सॉलिड रीजन है, ये तो होगा, क्योंकि यूरिया व फॉस्फेट ये अगर पानी में जाते हैं तो पानी में क्या होगा, ऑर्गेनिक सामान ज़्यादा चला गया, तो वहां पे क्या होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ ज़्यादा होगी, तो ये तो है, जिससे बीओडी बढ़ जाएगा। फिर विमान वाला ये कोई रेवलेंट आपसे लग नहीं रहा और ऐसा होगा भी नहीं। झील का पानी हरा हरा बदबूदार, मतलब यहाँ पर एल्गल ब्लूम की बात कर रहा है, हरा हरा बदबूदार हो गया मतलब एल्गल ब्लूम हो गया, वहाँ पे एल वाटर ब्लूम आपको देखने को मिलेगा। तो आपका सॉलिड रीजन आपके हो जाएंगे ए और सी, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, निम्न निम्नलिखित में से जो सही कथन है उसको आप छाट के मुझे अलग बताइए। वापस से मैं आपको टाइम दे रही हूँ, आप इसको पढ़िए और उसके बाद में इसका आंसर दीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। थोड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं ना, उनको पढ़ने में टाइम चाहिए होता है, जल्दी से नहीं हो पाते, क्योंकि इतने बड़े क्वेश्चन हैं, इनको देख के हम डर जाते हैं और इनको हम करते भी नहीं हैं। हम ये सोचते हैं पता नहीं क्या आ गए, हमारे लिए टेंशन का माहौल क्रिएट करते हैं, तो हमें टेंशन में नहीं आता, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस होते हैं इनसे हमें ज़्यादा मार्किंग मिलती है, क्या मिलेगी हमें मार्किंग ज़्यादा मिलती है, सही होने के चांसेस रहते हैं। और जो सीधे सपाट क्वेश्चन होते हैं वो गलत होने के चांसेस उनके क्या होते हैं, थोड़े ज़्यादा होते हैं। ये मेरे साथ तो बहुत होता है और नॉर्मली हर एक स्टूडेंट के साथ ऐसा होता है। पहला देखो, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के सेटलमेंट टैंकों में सक्रियता आपंक अवसाद वायवीय बैक्टीरिया का एक भरपूर स्रोत होता है। आपंक अव, मतलब बायोगैस का उत्पादन प्राणी अपशिष्ट पर वायवीय बैक्टीरिया की क्रिया से होता है, नहीं ये तो गलत है। मिथेनोबैक्टीरिया एक वायवीय बैक्टीरिया है जो मवेशियों के रूमन में पाया जाता है। वायवीय बैक्टीरिया नहीं, आर्की बैक्टीरिया है ये। सामान्यतः गोबर गैस कही जाने वाली बायोगैस शुद्ध मीथेन होती है, ऐसा भी नहीं है। मेरे हिसाब से इसका जो आंसर होगा वो फर्स्ट, मेरे हिसाब से इसका फर्स्ट ही सही होगा, बाकी तो काफ़ी कंफ्यूजिंग लग रहा है ये।
तो दोबारा से मैं देखती हूँ और इसमें कोई दिक्कत होगी तो मैं आपको बता दूंगी। हाँ, तो इसका फर्स्ट आंसर ही सही है, यही सही है, बाकी तो सब नहीं गलत है। मिथेनोबैक्टीरिया वाला आर्की बैक्टीरिया है, वायवीय बैक्टीरिया नहीं है, मिक्सचर होता है इसमें, इसलिए हम इसकी बात करेंगे। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ऐसा कुछ नहीं है कि ऐसा है नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पे लेके आती हूँ, देखिए आप आराम से इस क्वेश्चन को और फिर इसका आंसर दीजिए कि इसका आंसर क्या है, क्या इसका आंसर रहेगा। आ, ये जो आपके डायग्राम है ये आपके दे रखा है कॉन्फॉर्मर और रेगुलेटर का एनसीईआरटी में, आपको बस इसको पहचानना है, ठीक है। देखो नीचे दिए गए चित्र में जीवधारियों की अजैविक कारकों के प्रति अनुक्रिया का एक आरेखीय निरूपण दिया गया, आपको एबीसी समझाना है, ठीक है। तो देखो जो हमेशा स्थायी रह रहा है, जिसमें कोई चेंज नहीं आ रहा, पर्यावरण में चाहे कितना भी चेंज आए, जिसमें कोई चेंज नहीं आ रहा, जो कि ए को डिनोट कर रहा है, ए होता है रेगुलेटर, जो कि हम हैं रेगुलेटर, ठीक है। रेगुलेटर का मतलब भाई नियामक, क्या होगा भाई, नियामक ही होगा ना, हाँ नियामक। तो ए तो क्या होगा आपके नियामक, सही है, एक तो यहाँ दे रखा है और एक यहाँ दे रखा है। फिर जो कि चेंज होता जा रहा है वो होता है कन्फॉर्मर, कन्फॉर्मर मतलब जिसके शरीर की स्थिति, मतलब पर्यावरण के साथ साथ उसके अंदर चेंजेस आ जाते हैं, वो क्या होता है कन्फॉर्मर। ज्यादातर जो आपके प्लांट एनिमल है वो क्या होता है कन्फॉर्मर ही होते हैं, ठीक है। तो बी हो जाएगा आपके संरूपक, तो कहाँ दे रखा है ये रहा संरूपक। और सी वाला देखो, कई बार तो ये वेरिएबल है और कई बार नहीं है, ये होगा आपके आंशिक नियामक, पार्शियल रेगुलेटर। तो आपके फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट। रेगुलेटर का मतलब जिस जिसके शरीर का तापमान या जिसके शरीर की परासरणीय सांद्रता पर्यावरण के साथ नहीं बदलती है, कांस्टेंट रहती है, उसे हम रेगुलेटर कहते हैं। जैसे कि इंसान है, बर्ड्स है, ये क्या है रेगुलेटर। हमारे शरीर का तापमान फिक्स रहता है, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो। कन्फॉर्मर जिनके शरीर का तापमान बाह्य वातावरण के अनुसार बदलता रहता है, जैसे कि मछलियां हैं, मेंढक है, ठीक है, जिन्हें हम पोइकिलोथर्मस कहते हैं, और ये रेगुलेटर्स है। ज्यादा कौन होते हैं, कन्फॉर्मर होते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से किसी एक को सर्वाधिक उचित रूप से परिभाषित किया गया है, तो वो कौन सा है वो आप बताओ। एमेंसेलिज्म वह संबंध है जिसमें एक स्पीसीज को लाभ पहुंचता है, दूसरी अप्रभावित रहती है, वो एमेंसेलिज्म नहीं होता, वो तो कॉमनसेलिज्म होता है। क्या होता है वो? कॉमनसेलिज्म। स्वभोजिता, वो होता है वो तो जिसमें एक को ये है तो ये तो नहीं है। परभक्षी वह जीव होता है जो किसी अन्य जीव को अपने भोजन के लिए पकड़ता है और मार देता है। सही बात है, परभक्षी तो वही है जैसे लॉयन हिरण को पकड़ के मार देगा और खा जाएगा। परजीवी वह जीव होता है जो सदैव अन्य जीवधारी के शरीर के भीतर रहता है और उसकी मृत्यु का कारण, देखो ये बात तो सही है लेकिन सदैव अन्य जीवधारी के शरीर के भीतर ये गलत है, क्योंकि परजीवी तो भाई परजीवी भी तो होते हैं, एक्टोपैरासाइट भी होते हैं, लीच वगैरह, लाइस वगैरह, तो ये तो सदैव बोल रहा है अंदर ही रह रहा है, अंदर थोड़ा ना रहेगा, सदैव गलत आ गया यहाँ पे, सदैव वर्ड गलत आ गया। परपोषी वह जीवनधारी होता है जो अन्य जीवों को पोषण प्रदान करता है, सही बात है, लेकिन परपोषी ही उसको कहा जाए, वो सिर्फ परजीवी के संबंध में कहा जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ प्रीडेशन की तो वहाँ प्रे कहा जाता है, तो मेरे हिसाब से इसका आंसर बी होना चाहिए। आप लोग इसको और देखो, देखिए इसका आंसर क्या आता है। मेरे हिसाब से तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए। तो एक बार दोबारा से आप पढ़ सकते हो, कोई आपको दिक्कत नहीं है। हाँ, इसका आंसर क्या होगा, बी ही होगा, क्योंकि बेस्ट इसको इस ये ही डिफाइन कर रहा है। ये तो पूछा गया सर्वाधिक उचित रूप से जो परिभाषित किया गया उसका आपको बताना है। नेक्स्ट, पूर्ण आपतित सौर विकिरण में पी ए आर का अनुपात कितना होता है? ये एनसीईआरटी की लाइन है, पचास परसेंट से कम होता है मेरे हिसाब से, देख लेना आप इसको। और नेक्स्ट, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और इनमें आप लिखिए। चलो करते हैं। भालू जाड़ों में अवस्था में चले जाते हैं ताकि वे ठंडे मौसम से ब्लैंक से हो सके, बच सके, ठीक है। जाड़ों में, जाड़ों मतलब सर्दी में, सर्दी में क्या करेंगे भाई, हाइबरनेशन या एक्टिव हाइबरनेशन करेंगे, एस्टिवेशन। तो आपको पता है जाड़े चल रहे हैं मतलब सर्दी चल रही है, तो क्या होगा, हाइबरनेशन। और हाइबरनेशन को हिंदी में बोलते हैं शीत निष्क्रियता, मतलब पहले में आएगा आपके शीत निष्क्रियता और यहाँ पर आएगा बच सके, ठीक है। एक शंकुआकार आयु पिरामिड जिसका आधार चौड़ा होता है एक मानव समष्टि का प्रतिष्ठित होता है। ठीक है? एक शंकुआकार, शंकुआकार तो ऐसा होगा, ठीक है, शंकु जैसा, और आधार क्या है, चौड़ा है और फिर ऊपर छोटा हमारा है, मतलब ये कैसा है आपके, ये आपके स्थिर होगा या फिर ये मतलब प्रसार वो आता है ना, एक मिनट, प्रसारशील भी हो सकता है इसमें तो, है ना, ये एक मिनट देखते हैं पर। नेक्स्ट, अंजीर के फूल का परागण करता हुआ एक ततैया किसका है, तो फिग वाला आपके म्यूचुअलिज्म का उदाहरण होता है, म्यूचुअलिज्म का, सहजीविता का। किसी एक क्षेत्र को जिसमें स्पीशीज संपदा उच्च स्तर की होती है उसे क्या कहा जाता है, तो उसे जैव विविध क्षेत्र कहा जाता है। ये आपको पता है, वहां पे जैव विविधता क्या होगी, ज्यादा होगी। तो देखो फर्स्ट में शीत निष्क्रियता वेरी सही बात है, सेकंड में बचना सही बात है, तीसरे में आपके प्रसारशील हाँ हो सकता है, और पांचवे में आपके हॉट स्पॉट।
हाँ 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 एक मिनट एक मिनट। वह किसी एक क्षेत्र को जिसमें स्पीसीज संपदा तो स्पीसीज रिचनेस ज़्यादा है उसे हॉट स्पॉट बोलेंगे। हाँ सही है, ये भी हो सकता है। नेक्स्ट देखो दूसरा, इसमें तीसरे में लिख रखा है स्थिर, चौथे में लिख रखा है आपके हम्म, चौथे में लिखा है आपके सहभोजिता, सही बात है। पांचवे में आपके लिख रखा है दलदल, तो ये गलत हो गया, दलदल तो होगा ही नहीं, ये तो गलत है, बी वाला ऑप्शन तो गलत हो गया। फिर इसमें ए वाला ही ऑप्शन गलत हो गया, ग्रीष्म निष्क्रियता जबकि शीत आएगा। इसमें तीसरे में प्रसारशील हाँ हो सकता है, चौथे में म्यूचुअलिज्म हो सकता है, पांचवे में जैव विविधता हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो यहाँ दूसरे और तीसरे में आएगा, दूसरे और सॉरी पहले और चौथे में से इसका आंसर आएगा। आ, ये पहले या चौथे में से आंसर आएगा। इसको अपन एक बार मैं वेरीफाई कर लेती हूँ क्योंकि मुझे वो प्रसारशील भी हो सकता है और स्थिर भी हो सकता है, दोनों एक जैसे ही डायग्राम आपके एनसीईआरटी में दे रखे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे मुझे कंफ्यूजन हो रहा है। मैं इसको देख लेती हूँ इसका क्या होगा, उसके बाद में मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका फर्स्ट ही सही है, वो प्रसारशील रहेगा, वो फर्स्ट ही आपका सही है, हॉट स्पॉट रहेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपके फर्स्ट, ध्यान रखना, ठीक है। और ये जो है वो कैसा होगा, प्रसारशील, मतलब लगातार बढ़ रहा है, स्थिर नहीं है, लगातार बढ़ रहा है। नेक्स्ट, जलमल के उपचार के दौरान कौन कौन सी बायोगैस उत्पन्न होती है? सीधा सा क्वेश्चन है, दिमाग लगाओ, आंसर करो इसका, क्या आंसर इसका रहेगा, कौन कौन सी गैसेस यहाँ पे रहेगी, एक अच्छे से इसका आंसर बताओ, कौन सी रहेगी भाई, कौन कौन सी बायोगैस उत्पन्न होगी? तो मीथेन होगी, हाइड्रोजन सल्फाइड होगी और कार्बन डाइऑक्साइड होगी। ये तीन गैसेज यहाँ पे उपस्थित होती हैं, इन तीनों का नाम आपको लेना है, ठीक है। सल्फाइड वगैरह ये नहीं, ये है मीथेन होगी वहाँ पे, ये आप ध्यान रखना। ट्वेंटी एट क्योटो प्रोटोकॉल का अनुमोदन कब हुआ था? तो ये तो रटालॉजी वाला क्वेश्चन है, आ जाएगा तो बढ़िया है, नहीं आएगा तो फिर वो बस उस समय भूल जाओगे, उस समय बिल्कुल ध्यान में नहीं रहता है कि क्या था, कोप वन था, कोप टू था, कोप थ्री था, अब मुझे भी याद नहीं आ रहा है कौन सा है, कॉप टू था या कॉप वन था, आ, शायद तक कोप थ्री था इसका आंसर, कोप, हाँ क्या था इसका आंसर वो हम देख लेते हैं इसका, तो इसका था कोप थ्री, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये मॉनेट्रियल का भी याद रखना, मुझे याद नहीं है इसलिए मैं इसको बता नहीं पा रही हूँ।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार के 12 महाविदिक देशों में से भारत भी एक है, तो भारत का कितना प्रतिशत है? तो जातीय विविधता में अगर मैं बात करूं भारत का प्रतिशत तो वो होगा 8.1। लेकिन अगर मैं बात करूं भारत का एरिया बाकियों के रेफरेंस में वो कितना है, 2.4%। आपको ये डेटा वाइज क्वेश्चन है, याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये NEET में भी आया हुआ है, मैंने इसको पहले रिकॉर्ड हो गया था, इसमें आवाज नहीं थी इसलिए मैं वापस कर रही हूँ, तो ये बना हुआ है। परभक्षण, जिसमें क्या होगा, एक दूसरे को मार के खा जाएगा, मतलब प्लस और माइनस, एक को फायदा दूसरे को नुकसान। सहोपकारिता में हमेशा दोनों को फायदा, प्रतिस्पर्धा में हमेशा दोनों को नुकसान, सहभोजिता में एक को फायदा एक को नुकसान। तो इसका थर्ड क्वेश्चन आपके थर्ड आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है। साथ ही साथ मैंने कुछ ये स्पेशल डेज लिखे हैं जो आपको याद रखने हैं। मार्च, अप्रैल, मई की दो सेम डेट है, 22 22 22, और ये बहुत कंफ्यूज करते हैं और बहुत आते हैं। 22 मार्च को वाटर डे, 22 अप्रैल को अर्थ डे, 22 मई को बायोडाइवर्सिटी डे, 5 जून को एनवायरमेंट डे और 11 जुलाई को पॉपुलेशन डे। पहले पानी, फिर पृथ्वी और फिर जैव विविधता दिवस, ध्यान रखना है आपको। 1 दिसंबर को एड्स दिवस, ऐसे टाइगर डे आता है 29 जुलाई को आई थिंक, ठीक है। ये सब चीजें आपको याद रखनी है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। क्वेश्चन कैसे थे, इसी तरीके से आगे क्वेश्चन लेकर आने हैं या नहीं लेकर आने हैं, सारे कमेंट आप मुझे बताइए। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स से शेयर करें। Okay, bye everyone, thank you so much for watching my video.